Hello friends, so welcome to the new lecture of C programming again. पिछले लेक्चर्स में जो हम लोगों ने डिस्कशन किया उसी के आगे अब हम इसको कंटिन्यू करते हैं। तो लास्ट लेक्चर जो हम लोगों का था वो था मोस्ट इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट जो हम लोगों ने डिस्कस किया था, वाई C, है ना। हम लोगों ने लास्ट टाइम बात की थी C क्यों पढ़ना है, C किस लिए मार्केट में आई है, और नॉट ओनली C, हमने बाकी की टेक्नोलॉजीज पे भी काफ़ी डिटेल में डिस्कशन किया था कि जावा क्यों, पाइथन क्यों, वीबी क्यों, ओरेकल क्यों, सीक्वल सर्वर क्यों, डी बी टू क्यों, आईओटी क्या होता है, एआई क्या होता है, वेब डेवलपमेंट क्या है, ये सारा डिस्कशन हमने किया था। लेकिन आज के लेक्चर से अब हम आते हैं C पे, क्योंकि फर्स्ट दो लेक्चर जो थे वो हमारे इंट्रोडक्शन लेक्चर थे, जहां पर नॉट ओनली C, हमने टेक्नोलॉजीज की बात की थी, है ना, हमने ओवरऑल टेक्नोलॉजीज पे डिस्कशन किया था। लेकिन अब इन सब में से अगर हमने C चूज कर ली है तो आज का हमारा सेकंड इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है What is C। ठीक है, आज हम बात करने वाले C क्या है। ठीक है, इसको बहुत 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 ज़्यादा ध्यान से समझना, ठीक है, क्योंकि प्रोग्रामिंग जब हम शुरू करेंगे उसके पहले अगर आपका बेस रेडी होगा तो आप लोगों को प्रोग्रामिंग को समझने में बिल्कुल दिक्कतें नहीं आएंगी। ठीक है, क्योंकि आपके दिमाग में पीछे बैकग्राउंड क्लियर होगा, और यही हमारा मोटो है। और अगर हमारा मोटो क्लियर है तो आपका भी एक मोटो है, है ना, आपका भी अपना एक तरीका होना चाहिए लैंग्वेज को पढ़ने का। तो सबसे पहले बॉस शेयर करें, लाइक करें, सब्सक्राइब कर दें चैनल को, ताकि वीडियोस के नए नए अपडेट्स आपको मिलते रहें और वीडियोस ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक पहुंचे, क्योंकि आप हमारे ब्रांड एम्बेसडर हैं, हम ये मानते हैं, राइट। तो आपको समझ में आ रहा है तो हम चाहते हैं कि ये वीडियोस मैक्सिमम लोगों तक पहुंचे, मैक्सिमम पीपल इसको, इसका बेनिफिट लें। ठीक, तो चलिए What is C। यदि मान लो मुझे बोला जाए कि सर C को एक लाइन में डिफाइन करो, क्योंकि आप देखो इंटरव्यू में हमारे पास बहुत ज़्यादा टाइम नहीं होता है, है ना। अगर आप रामायण सुनाएंगे इंटरव्यू में तो वो इंटरेस्टेड नहीं होगा, प्रिस्क्राइब आंसर आपको देना पड़ेगा, शॉर्ट आंसर आपको देना पड़ेगा। ठीक है, तो यदि आपसे उसने पूछ लिया okay tell me what is C, तो हम C को कैसे डिफाइन करेंगे? तो हम सिंगल लाइन डेफिनेशन क्या देते हैं, C is a middle level language which is used to design a system software. इसके अलावा बहुत सारी और भी डेफिनेशन इसमें ऐड होंगी। C function oriented programming approach है, C टॉप डाउन अप्रोच को फॉलो करता है, लेकिन ये सब थोड़ा सा टेक्निकल वर्ड है कि टॉप डाउन अप्रोच क्या होती है, फंक्शन ओरिएंटेड प्रोग्रामिंग क्या है, प्रोसीजर ओरिएंटेड प्रोग्रामिंग लैंग्वेज है। लेकिन इन सब के पहले हम ये बात करते हैं जो हमने सिंगल लाइन डेफिनेशन दी है C की, कि C is a middle level language which is used to design a system software. ये C की डेफिनेशन है। अभी मैं इसको प्रिस्क्राइब करता हूं, डिफाइन करता हूं, लेकिन इसके अलावा आज हम बात करने वाले हैं हिस्ट्री ऑफ C के बारे में, C कब बनी थी, C को किसने बनाया था, और सबसे मोस्ट इंटरेस्टिंग इसका नाम C क्यों रखा गया है।
क्या C का कोई फुल फॉर्म है? तो ये सारे क्वेश्चंस आज हमारे लेक्चर में कवर होंगे। तो चलें शुरू कर दें। तो C को हमने डिफाइन क्या किया था? It is a middle level language which is used to design a system software. तो सिस्टम सॉफ्टवेयर डिजाइनिंग क्या होता है, ये हमारा प्रीवियस लेक्चर में कवर हुआ था, फिर से एक बार अपन डिस्कस कर लेंगे। लेकिन अब पहली बात ये मिडिल लेवल लैंग्वेज क्या है, what is this middle level language, ठीक है, वाई C is called. और ये समझना, C is the only language जिसको मिडिल की कैटेगरी में रखा गया है, क्योंकि कोई भी लैंग्वेज अगर आप कंप्यूटर वर्ल्ड की कोई भी लैंग्वेज देखोगे तो या तो आपकी लैंग्वेज हाई लेवल लैंग्वेज है या लो लेवल लैंग्वेज है। लैंग्वेज को उसकी कैरेक्टरिस्टिक्स के हिसाब से दो कैटेगरी में डिवाइड किया हुआ है, या तो हम बोलते हैं ये लो लेवल लैंग्वेज है या हम बोलते हैं ये हाई लेवल लैंग्वेज है, ठीक है, लो लेवल और हाई लेवल। लेकिन C अकेली वो लैंग्वेज है जिसको मिडिल की कैटेगरी में रखा गया है। अब एक लैंग्वेज को लो लेवल और हाई लेवल बोलने के लिए उसकी कैरेक्टरिस्टिक्स है, उसकी स्पीड क्या है, उसकी एक्यूरेसी कितनी है, ठीक है, टाइम कॉम्प्लेक्सिटी वाइज वो लैंग्वेज कैसी है, ठीक, अंडरस्टैंडिंग कैसी है। तो या तो वो लैंग्वेज लो लेवल लैंग्वेज होगी, लाइक जैसे लो लेवल लैंग्वेज में आती है machine level language, micro processor language, ठीक है, माइक्रो प्रोसेसर की जो असेंबली लैंग्वेज है वो लो लेवल लैंग्वेज में आता है। हाई लेवल है, आज की जितनी भी लैंग्वेजेस हैं, Java, Python, P H P, V B dot net, V B dot net, C sharp dot net, ये सब किस में आती हैं, हाई लेवल लैंग्वेज में। लेकिन C को मिडिल लेवल लैंग्वेज बोलने का रीजन ये है, C follows the characteristics of both low and high level language. C दोनों की कैरेक्टरिस्टिक्स को फॉलो करता है, C लो लेवल की भी कैरेक्टरिस्टिक्स को फॉलो करता है और C हाई लेवल लैंग्वेज की भी कैरेक्टरिस्टिक्स को फॉलो करता है। इसीलिए C को हम बोलते हैं it is a middle level language. और ये कैरेक्टरिस्टिक्स क्या हैं ये आपको अभी फ्यूचर जैसे जैसे हम आगे बढ़ेंगे मैं आपको कैरेक्टरिस्टिक्स बताते रहूंगा, क्योंकि वो थोड़े से टेक्निकल टर्म है और अभी हम चाह रहे हैं कि C अगर हमें बिना टेक्निकल के भी इनिशियली समझ में आ रही है तो वो आती रहे। मेरा ये मानना है आपको अगर एक बार C समझ में आ गई, अगर आपको ये समझ में आ गया कि हाँ ये बहुत अच्छी लैंग्वेज है, हम इसको सीख सकते हैं, और शुरुआत में हम ऐसा कोई टफ कॉन्सेप्ट यूज नहीं करेंगे जिससे आपको C टफ लगने लगे, है ना। इसीलिए हम बिल्कुल स्मूथ सिंपल लैंग्वेज में C को पढ़ रहे हैं, क्योंकि है ही बहुत सिंपल है यार, बहुत सिंपल लैंग्वेज है, मजा आएगा पढ़ने में इसको, डोंट वरी, राइट। तो क्या बोला हमने, C is a middle level language which is used to design a system software. System software याद है मैंने आपको बोला था, ऐसे सॉफ्टवेयर जो सिस्टम के लिए रिक्वायर्ड है, ऑपरेटिंग सिस्टम है, कंपाइलर है, लोडर है, लिंकर है, तो ये जो सॉफ्टवेयर है आप प्रीवियस वीडियो में समझ सकते हैं। तो ये जो सॉफ्टवेयर है अगर आपको सिस्टम सॉफ्टवेयर डिजाइन करना है तो C is cup of your tea, यहां पर C आपको सीखना है, ठीक। तो हमने क्या definition the, it is a middle level language which is used to design a system software. अब थोड़ी सी जैसे हर लैंग्वेज की हिस्ट्री होती है, वैसे C की भी अपनी हिस्ट्री है। C was developed in 1972। 1972 में इस लैंग्वेज को डेवलप किया गया था और जिस साइंटिस्ट ने इसको डेवलप किया था उनका नाम क्या था, डेनिस रिची। डेनिस रिची ने 1972 में AT&T Bell Lab USA के लिए इस लैंग्वेज को डेवलप किया था।
ठीक है, 1972 was the year. Dennis Ritchie is the main behind C language, जिन्होंने C को डेवलप किया था, और जिस कंपनी के लिए इसको डेवलप किया था उस कंपनी का नाम है AT&T Bell Lab USA। तो it is a brief history about C, 1972, Dennis Ritchie, AT&T। अब आता है most important concept, why it is called C। और आप देखो, आप किसी भी लैंग्वेज के नाम को अगर समझोगे तो आपको समझ में आएगा कि इस लैंग्वेज का नाम क्यों रखा गया है। बड़ी इंटरेस्टिंग स्टोरी है मैक्सिमम लैंग्वेजेस के नाम के पीछे। जैसे C को C क्यों बोलना है ये तो मैं भी आपको समझाता हूं। जावा को जावा क्यों बोला जाता है, what is the meaning of Java? Actually Java के डेवलपर जो थे जेम्स गोसलिन, उनको ये उनका थॉट ये था कि बॉस ये एक ऐसी लैंग्वेज होनी चाहिए जिसको पढ़ने के बाद हमेशा यूजर फ्रेश रहे, रिफ्रेश रहे, मतलब एकदम ताजी ताजगी होना चाहिए दिमाग में। तो क्या होता है, ये जो पर्सन थे ना, ये is a die fan of coffee. तो उन्होंने सोचा यार क्या क्या होता है जब आप कोई बहुत थके हुए हैं, है ना, थोड़ा सा टायर्ड फील कर रहे हैं, और अगर एक कप गर्मा गर्म कॉफ़ी मिल जाए तो कैसे बिल्कुल ताजगी आ जाती है। बस यही लैंग्वेज है जावा, जब फ्यूचर में आप पढ़ोगे, राइट, अगर आपकी इच्छा है तो। ओके, तो जावा का नाम जावा रखने के पीछे रीजन ये था, एक्चुअली इंडोनेशिया में एक आइलैंड है जिसका नाम है Java island, and that Java island is famous for beans of coffee. Coffee के बीन्स, बीज जो होते हैं ना कॉफी के, उसको प्रोड्यूस करने के लिए वो आइलैंड काफी फेमस है। तो उस आइलैंड के नाम पे जावा का नाम रखा गया जावा। और जावा का सिंबल क्या है? कॉफी का कप। देखना आप कभी भी आप जावा के प्रोडक्ट को देखोगे तो आपको ऐसा दिखेगा कॉफी का कप, उस पर से भाप निकलती हुई दिख रही है। तो that is a symbolic representation of Java, इसलिए जावा को जावा बोला गया। पाइथन, लोग बड़ा कंफ्यूज होते हैं कि पाइथन को पाइथन क्यों बोला गया है ना। पाइथन के अलग अलग मीनिंग लगा था, एनाकोंडा अजगर है, पाइथन का मीनिंग हिंदी में अजगर होता है सर, अजगर जैसे कोई लैंग्वेज होगी। नो, पाइथन को पाइथन बोलने के पीछे रीजन है, पाइथन के जो डेवलपर है गुडो वैन रोसम, उस जब पाइथन पाइथन आपको पता है कब डेवलप हुई थी? 1989 में, ठीक है, 1991 में इसका ऑफिशियल वर्जन आया था। उस समय एक बहुत फेमस टीवी सीरियल चलता था, है ना। देखो क्या इंटरेस्टिंग स्टोरी है टेक्नोलॉजीज के नाम के पीछे। जैसे हमारा एक फेवरेट टीवी सीरियल होता है ना, अभी काफ़ी अच्छे सीरियल्स आते हैं, जैसे अभी कपिल शर्मा शो कभी भी देखो बड़ा इंटरेस्टिंग लगता है, तारक मेहता का उल्टा चश्मा है, ऐसे बहुत सारे टीवी सीरियल्स हैं, तो अच्छे सीरियल है, मुझे भी पसंद है, राइट। वैसे ही उस समय एक सीरियल चलता था मॉन्टी पाइथन सर्कस के नाम से, तो सीरियल मॉन्टी पाइथन सर्कस, देखना गूगल करना, सर्च करना, आपको मिलेगा मॉन्टी पाइथन सर्कस। और ये उस डेवलपर का काफी लाइक वाला सीरियल था, मतलब काफी पसंद करते थे वो सीरियल को, तो सीरियल के नाम पे इन्होंने इस लैंग्वेज का नाम रखा है पाइथन। नो डाउट पाइथन का मीनिंग भले ही अजगर है, लेकिन इसका अजगर से कोई लेना देना नहीं है। पाइथन का नाम पाइथन रखा गया जस्ट बिकॉज इसके बैकग्राउंड में जो कहानी है वो ये है कि मॉन्टी पाइथन सर्कस एक टीवी सीरियल था, उसके नाम पर इसका नाम पाइथन रखा गया है।
तो ऐसी हर हर टेक्नोलॉजी को आप सुनोगे, जावा से रिलेटेड एक स्प्रिंग टेक्नोलॉजी, उसके पीछे भी कहानी है, ठीक है। आप करना, गूगल करना, आपको कहानी समझ में आएगी, क्योंकि मैं अगर बहुत डिटेल में जाऊंगा तो अपन अपने एक्चुअल लेक्चर से इधर भटक जाएंगे, राइट। तो पाइथन को पाइथन क्यों बोला, जावा को जावा क्यों बोला, स्प्रिंग को स्प्रिंग क्यों बोला, हडूप को हडूप क्यों बोला, ठीक है, इन सब के पीछे कहानियां हैं, ठीक। वैसे ही C के पीछे भी एक कहानी है। C के पहले भी कई लैंग्वेज मार्केट में आ चुकी है, है ना। C अकेली लैंग्वेज नहीं है, C के पहले भी लैंग्वेज आई थी। C के पहले एक लैंग्वेज आई थी जिसका नाम था एल्गोल। एल्गोल, एल्गोरिथम लैंग्वेजेस बोला गया था इसको, एल्गोरिथम, राइट। ये एल्गोल मार्केट में आया था नाइनटीन सिक्सटीज के अराउंड, एग्जैक्ट ईयर वन देख लेंगे, एल्गोल। अब ये एल्गोल जब मार्केट में आई तो नो डाउट इसमें प्रोग्रामिंग हुई, लेकिन इस लैंग्वेज के साथ प्रॉब्लम ये थी, it is a bit complicated language. मतलब नॉर्मल यूजर के लिए बहुत दिक्कत थी, नॉर्मल डेवलपर के लिए it's very typical to learn this and do programming in this language. तो ये सोचा गया कि क्यों ना इसको ईजी करके कुछ एक नई लैंग्वेज डेवलप की जाए, थोड़ा सा इसको ईजी करते हैं। तो इसको ईजी करके एक नई लैंग्वेज आई जिसका नाम रखा गया BCPL। अच्छा, ये ध्यान रखना, C का कोई फुल फॉर्म नहीं है। कई लोग कंफ्यूज होते हैं, C कंप्यूटर से रिलेटेड लैंग्वेज है, there is no full form of C language, C का कोई फुल फॉर्म नहीं है। आते हैं अपन इस पे भी, राइट। हाँ, लेकिन इसका है, इसका नाम था basic combined programming language, BCPL, basic combined programming language, basic combined programming language, ये इसका फुल फॉर्म था BCPL का, राइट। अब इसमें भी डेवलपमेंट हुआ, BCPL में प्रोग्रामिंग शुरू हुई, लोगों ने BCPL को लाइक किया, ठीक है। एल्गोल से थोड़ी सिंपल लैंग्वेज थी, लेकिन क्या होता है, एक लैंग्वेज में जब फीचर्स की कमी होने लगती है, है ना, कि एक लिमिटेड तक तो ये लैंग्वेज सपोर्ट कर रहा है, लेकिन फिर इसमें नए फीचर्स की लिमिटेशन थी, यूजर जो फीचर चाह रहा था वो उसको इसमें नहीं मिल रहे थे। तो फिर डेवलपर ने सोचा, फिर से सोचा कि क्यों ना इस BCPL में कुछ चेंजेस किए जाए, है ना, कुछ नया नया कॉन्सेप्ट जोड़ा जाए। लेकिन जब इस BCPL में चेंजेस किए तो चेंजेस करने के बाद एक नई लैंग्वेज मार्केट में आ गई जिसने BCPL को मार्केट से आउट ही कर दिया लगभग। लेकिन जब वो लैंग्वेज आई तो डेवलपर से पूछा सर इसका नाम क्या रखा जाए, तो उन्होंने क्या किया, इस BCPL का पहला लेटर उठाया और लैंग्वेज का नाम रखा बी लैंग्वेज। ये बी लैंग्वेज मार्केट में आई, ये आई बी, ठीक है। अब बी में वर्किंग शुरू हुई, ये बात हम कर रहे हैं 1968 67 के around, right. B language market में आई, बी में प्रोग्रामिंग शुरू हुई, राइट। अब जब बी में प्रोग्रामिंग शुरू हुई तो फिर वही बात आई, एक फीचर्स की लिमिटेशन, लिमिटेड फीचर्स से लैंग्वेज में लोग परेशान हो रहे थे, राइट। तो अब इस बी के बारे में सोचा गया कि क्यों ना इस बी को फिर से अपग्रेड किया जाए। तो अब की बार डेनिस रिची भाई साहब मैदान में आए और डेनिस रिची ने यह बोला कि बॉस मैं आपको एक लैंग्वेज देता हूं जो इस बी के फीचर्स को भी चेंज करेगी और आने वाले कम से कम 50 ईयर तक तो इस लैंग्वेज में सारे फीचर्स की अवेलेबिलिटी रहेगी, राइट। तो बीसीपीएल से जब बी आया और जब इस बी को चेंज किया गया तो जो नई लैंग्वेज मार्केट में डेनिस रिची ने दी, अब डेनिस रिची से पूछा कि सर क्या नाम रखा जाए, तो उसने कहा यार कुछ भी नाम रख दो, टेक्नोलॉजी तो आ गई है, ठीक है। लेकिन ये सोचा गया कि बी नाम कैसे रखा, बीसीपीएल का पहला लेटर लेके, तो इससे उठाया सेकंड लेटर और ये लैंग्वेज आई C Language, ये C मार्केट में आई। तो 1972 में डेनिस रिची ने इसको मार्केट में लेके आया, ठीक है। और तब से लेके आज तक आप सोचो 1972, जब मैं तो नहीं था, आप में से पता नहीं कोई है कि नहीं, लेकिन मैं तो नहीं था, ये लैंग्वेज 1972 से लेके मार्केट में काम कर रही है और आज 2023 में भी ये लैंग्वेज मार्केट में उतनी ही ताकत के साथ काम कर रही है। हो सकता है आप में से कई लोगों ने इसके पहले वाली लैंग्वेज का नाम ही पहली बार सुना हो, क्योंकि जब C आई तो उसने बी को पूरी तरह से मार्केट से आउट कर दिया। जब बी आई थी तो उसने बीसीपीएल को आउट किया था, लेकिन C के बाद अभी कोई ऐसी लैंग्वेज नहीं आई है जिसने C को मार्केट से आउट करा हो। अब आप पढ़ रहे हैं, है ना, अगर आपकी इच्छा है तो इसमें और अपडेशन सोचना, हो सकता है आप नई लैंग्वेज निकाल दें पी, लेकिन अभी तक तो ऐसा हुआ नहीं है। फिर यहां पर एक क्वेश्चन जरूर आता है कि सर C प्लस प्लस तो आई है, बिल्कुल आई है, लेकिन उसने C को मार्केट से आउट नहीं किया है। C आज भी मार्केट में एग्जिस्ट कर रही है, C में आज भी डेवलपमेंट हो रहा है। C plus plus is an extended version, लेकिन ये एक्सटेंडेड नहीं थी, इन्होंने तो प्रीवियस लैंग्वेजेस को मार्केट से हटा ही दिया क्योंकि फीचर्स इतने पावरफुल थे। तो C कई सारे फीचर्स को लेके मार्केट में आई जो हम आगे फ्यूचर में भी डिस्कस करेंगे, ठीक है। तो कहानी आपको समझ में आई कि इसको C क्यों बोला गया, है ना। मैंने आपको बोला है आप किसी भी लैंग्वेज के नाम की कहानी अगर सुनोगे तो बड़ी इंटरेस्टिंग लगेगी आपको, ना। जावा के बारे में भी हमने सुना, पाइथन को पाइथन क्यों बोलते हैं ये भी हमने बात की, वैसे ही C को C क्यों बोला गया आपको समझ में आया होगा। तो जो हमारा आज का कॉन्सेप्ट था What is C एक्चुअली, तो हमने क्या बोला है, C is a middle level language which is used to design a system software. ये सिंगल लाइन डेफिनेशन है जो आपको इंटरव्यू में काम आएगी। इसके अलावा जैसे जैसे अभी हम पढ़ते जाएंगे, it is a function oriented programming language, it is a procedure oriented programming language, सारी चीजें हम कवर करेंगे, don't bother about this thing. लेकिन ये लेक्चर आप होप आई होप आपको समझ में आया होगा What is C एक्चुअली और C के पीछे की कहानी कि C को C क्यों बोला गया, किसने डेवलप की, ठीक है, कहां पे डेवलप हुई है, ठीक। तो ये सारा कॉन्सेप्ट अभी हमने देखा What is C में। अब इसके बाद का जो लेक्चर होगा बस वहां से हमारी प्रोग्रामिंग कॉन्सेप्ट्स और टेक्निकल नॉलेज अब हमारा शुरू होगा, क्योंकि अब हम मोस्टली टेक्नोलॉजिकल वर्ड पे बात करने वाले हैं, है ना। क्योंकि अब हम इसके बाद, याद है हमने डब्ल्यू डब्ल्यू एच का फॉर्मूला दिया था, वाई हो गया, Why C, what is C, ठीक। अब हमारा अगला लेक्चर होगा हाउ टू लर्न इट, इसको कैसे सीखा जाएगा, और वहां से फिर हम C की बात करेंगे। अभी तक तो मैंने आपको ओवरऑल सिनेरियो बताया है, C ही नहीं इसके अलावा भी हम लोगों ने बात की है, लेकिन अब हमारा नेक्स्ट लेक्चर से फोकस पूरी तरीके से C पे होगा, ठीक है। इंस्टॉलेशन से लेके सारी बातें अब हम C के करने वाले हैं। C को कैसे इंस्टॉल करेंगे, C के लिए क्या रिक्वायरमेंट है, मशीन की क्या रिक्वायरमेंट है, कैसे प्रोग्रामिंग होगी, तो सारी चीज़ें हम डिस्कस करेंगे। और मुझे पता है आप लोगों को वीडियो समझ में आ रहे हैं, पसंद आ रहे हैं, तो लाइक शेयर सब्सक्राइब बार बार बोलूँगा, ठीक है, करें ताकि ये वीडियो ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक पहुंचे। एंड कंटेंट हमारे आप ज़रूर विजिट करें वेबसाइट पे, क्योंकि जितने लेक्चर इंपॉर्टेंट हैं उतने ही आपके लिए कंटेंट भी इंपॉर्टेंट है। And every contents of every technologies is available in DataFlair website. तो आप वेबसाइट को विजिट करें, कंटेंट देखें, ठीक है। और कोई भी छोटा सा क्वेश्चन है दिमाग में ना रखें, हमारे दिमाग में पहुंचा दें, है ना। We are ready to answer your question, comment करें, हम लोग आपको आंसर करेंगे। तो I hope you guys can enjoy this lecture. मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में।